आप लोगों को पता होगा आरबीआई ने 2000 रुपए के जो नोट हैं उसको यहाँ पर बैन कर दिया है, लेकिन आप इन नोटों को 30 सितंबर 2023 तक अपने बैंक अकाउंट में यहाँ पर डिपॉजिट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे दो बहुत बड़ी अपडेट यहाँ पे निकल के आ रही हैं। अगर आप भी जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। देखिए, मैं आपको बता दूं, दो यहाँ पे बहुत बड़ी अपडेट क्या है। अगर आपके पास भी दो दो हजार रुपए के नोट हैं और आप भी उनको बदलवाने की सोच रहे हैं, लेकिन आपके मन में एक सवाल जरूर रहता होगा कि क्या हम इनको चेंज करा सकते हैं और हम अपनी बैंक में जमा करा पाएंगे या नहीं करा पाएंगे, या फिर ये जो नोट है ये किस तरीके से हम लोग चेंज कर सकते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे जो सबसे बड़ी दो अपडेट है उसके बारे में आपको बता देता हूँ। देखिए, आपका स्टेट बैंक में अकाउंट हो या ना हो, लेकिन स्टेट बैंक की तरफ से यहाँ पर बहुत बड़ी जो गुड न्यूज़ है वो यहाँ पे निकल के आ रही है। देखिए, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का कहना है अगर आप लोगों को अपने 2000 रुपए के नोट को बदलना है तो आप हमारे स्टेट बैंक की शाखा में आ सकते हैं। ये चीज़ 23 मई 2023 से स्टार्ट हो चुकी है, यानी कि मंगलवार से ये चीज़ यहाँ पर स्टार्ट हो चुकी है। यानी कि आपको स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की ब्रांच में जाना है, आप एक बार में दो दो हजार के 10 नोटों को चेंज कर सकते हैं। यानी कि आपको डायरेक्टली यहाँ पे बैंक के काउंटर से आप लोग दो दो हजार रुपए के जो 10 नोट हैं उनको यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। सबसे अच्छी बात यह है, इसके लिए आपको ना तो कोई आईडी ले जानी किसी भी तरीके की, ना ही आपको कोई फॉर्म भरना है। केवल आप वहां पे जाइए और वहां पे आप जो भी आपके पास नोट है दो दो हजार रुपए के 10 मैक्सिमम नोट आप यहाँ पे चेंज करा सकते हैं और बिना किसी टेंशन के, बिना किसी सवाल जवाब के आप यहाँ पे अपने जो नोट हैं उनको यहाँ पे आप बदलवा सकते हैं। सेकंड अपडेट यहाँ पे आ रही है, पंजाब नेशनल बैंक ने भी स्टेट बैंक की तरह यहाँ पे अपने जितने भी ग्राहक हैं उनका खाता वहां पे हो या ना हो, फिर भी वो लोग अपनी यहाँ पे दो दो हजार रुपए के जो नोट हैं वो भी यहाँ पे 10 नोट तक चेंज करा सकते हैं पंजाब नेशनल बैंक में। यहाँ पर भी आपको कोई भी आईडी, किसी भी तरीके की आईडी आपको यहाँ पे बैंक में नहीं देनी है और ना ही आपको कोई यहाँ पे फॉर्म फिल करना है। आप डायरेक्टली जाइए, दो दो हजार के आपके पास जो भी नोट है मैक्सिमम 10 नोट तक आप वहां पे जो काउंटर है कैश काउंटर, वहां पे जाके आप चेंज करा सकते हैं। हो सकता है वहां पे थोड़ी बहुत लाइन वहां पे लगी हो, आपको थोड़ी बहुत यहाँ पे दिक्कत हो सकती है, लेकिन आपको कोई फॉर्म नहीं भरना है, आपको कोई आईडी नहीं देनी है, आपसे कोई कुछ पूछेगा नहीं, आपको किसी भी तरीके की कोई भी परेशानी यहाँ पे आपको नहीं होगी। तो ये यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और यहाँ पे पंजाब नेशनल बैंक ने बहुत ही अच्छा यहाँ पे जो अपडेट है वो अपने सभी कस्टमरों के लिए कर दिया है। और मैं उम्मीद करता हूं आने वाले टाइम में और भी जितनी भी जो बैंक है उनको भी यहाँ पे इसी तरीके से कर देना चाहिए, क्योंकि देखिए जो आम जनता है उनके पास 2 4 5 नोट हो सकते हैं, लेकिन जिनके पास लाखों करोड़ों रुपए हैं वो लोग लाइन में नहीं लगेंगे। मैं आपको फिर बता दे रहा हूं, वो लोग अपना किस तरीके से चेंज कराएंगे, क्या करेंगे, इसके बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता हूं। लेकिन जो आम जनता है उनके पास हो सकता है 10-20 हजार रुपए हों, तो उनको यहाँ पे परेशानी ना हो, इस वजह से यहाँ पे इन बैंकों ने बहुत ही अच्छा यहाँ पे डिसीजन लिया है। और आने वाले टाइम में हो सकता है और भी बैंकें इसी तरीके के डिसीजन यहाँ पे ले सकें। तो मुझे तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और पंजाब नेशनल बैंक की तरफ से ये जो नोट बदलने की स्कीम है, बिना आईडी के और बिना किसी फॉर्म के आप यहाँ पे चेंज करा सकते हैं, मुझे तो ये बहुत ही यहाँ पे अच्छी लगी। अगर आप लोगों को भी ये स्कीम यहाँ पे अच्छी लगे तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, या फिर आपका जैसा भी कोई भी सुझाव हो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। हम उम्मीद करते हैं वीडियो आप लोगों को काफी पसंद आई होगी। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को आप लोग ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो जरूर कीजिएगा। वीडियो आप लोग कहां से देख रहे हैं आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।